Hello everyone, welcome to Bright IQ। तो आज से हम लोग स्टार्ट कर दिए हैं jpsc का क्लास। jpsc का क्लास का आज आपका फर्स्ट वीडियो है जिसमें हम लोग उड़ान बुक का चैप्टर 5 को कवर करने वाले हैं, जो है आपका प्रागैतिहासिक काल में झारखंड। ये सारा चैप्टर आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप उड़ान बुक से तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। सारे टॉपिक को आप अच्छे से स्टडी कीजिए। कोई भी टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग बिना लेट के स्टार्ट करते हैं प्रागैतिहासिक काल। तो बेसिकली अगर प्रागैतिहासिक काल बोला जाए तो प्रागैतिहासिक काल को आपको टोटल 3 पार्ट में डिवाइड किया गया है। वो 3 पार्ट कौन कौन सा है? पूरा पाषाण काल है, मध्य पाषाण काल है और नौ पाषाण काल है। वहीं आपका पूरा पाषाण काल एक है, मध्य पाषाण काल दूसरा है, नौ पाषाण काल को टोटल 3 पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिसमें आपका अगर फर्स्ट बोले तो वह है आपका ताम्र पाषाण काल, कांस्य युग और लोह युग। तो चलिए हम लोग बेसिकली डिटेल्स में इन सारे टॉपिक को अच्छे से स्टडी करते हैं। इन सारे टॉपिक को आपको अच्छे से स्टडी करना है और समझना है। उसमें आप बहुत सारे शॉर्ट्स क्वेश्चन भी देख सकते हो, लॉन्ग क्वेश्चन भी देख सकते हो, लेकिन अगर आप टॉपिक को अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा तो चाहे वो आपका एमसीक्यू के फॉर्मेट में क्वेश्चन को लिखना हो, चाहे आपका वो डिस्क्रिप्टिव टाइप लिखना हो, आप आसानी से क्वेश्चन को लिख पाएंगे। तो चलिए हम लोग बिना लेट के स्टार्ट करते हैं पूरा पाषाण काल से। तो सबसे पहले पूरा पाषाण काल का हम लोग फर्स्ट बिंदु देखते हैं, जो है इसका कि इसका कार्य काल जो है वो कब तक चला था। तो इसका कार्यक्रम जो है वो आपका 25 लाख ईसा पूर्व से लेके 10,000 ईसा पूर्व तक माना जाता है। अगर इसका दूसरा बिंदु देखें तो यह है आपका कि इस काल के लोग जो हैं वो शिकारी एवं खाद्य संग्राहक थे। क्या थे? शिकारी एवं खाद्य संग्राहक थे। किस काल के लोग? पूरा पाषाण काल के लोग। इसका कार्यक्रम कब से है? तो यह आपका 25 लाख ईसा पूर्व से लेकर 10,000 ईसा पूर्व तक माना जाता है। कहा जाता है कि इस काल में बेसिकली लोगों को कृषि का ज्ञान नहीं था, ना तो वो पशुपालन करते थे। अगर वही नेक्स्ट पॉइंट इसका आप याद रखो तो ये आपका है कि इस काल में आग की जानकारी हो चुकी थी परंतु उसका उपयोग नहीं पता था। जैसे होता है ना कि किसी चीज़ के बारे में आप जानते हो लेकिन आपको ये नहीं पता होता कि इसका यूज़ कैसे करना है। सेम उस टाइम का युग भी कुछ ऐसा ही था कि वहाँ पे लोगों को पता तो था कि ये आग होता है लेकिन इसका यूज़ कैसे करते थे उसके बारे में उन लोगों को डिटेल्स में स्टडी मतलब डिटेल्स में उसका नॉलेज नहीं था। अगर उसका कुछ और पॉइंट देखें तो आपका है कि झारखंड में इस काल के अवशेष, मान लीजिए कि उस टाइम जो काल था उसके बारे में कुछ ना कुछ तो अवशेष मिले होंगे ना, क्या क्या चीज़ें थी जो भी हम लोग अभी देख रहे हैं, कुछ ना कुछ चीज़ें तो मिले होंगे। तो देखिए इसका अवशेष जो है आपका hazaribag में मिलता है, बोकारो में से मिला है, रांची से मिला है, देवघर, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, इस तरह के क्षेत्रों से इसका अवशेष जो है वो बेसिकली मिले हैं। और बेसिकली कहा जाता है कि hazaribag में पूरा पाषाण कालीन मानव द्वारा निर्मित पत्थर के औजार भी मिले हैं। तो ये सारा चीज़ें जो है आपका पूरा पाषाण काल के बारे में कुछ बेसिक सा इन्फॉर्मेशन है। हाँ चलिए मैं आपको इसमें एक चीज़ और बता सकती हूँ कि बात हो रही है मई 2019 की। उस समय क्या था कि भारतीय पुरातात्विक विभाग जो कि आपका रांची संकीर्ण ने लगभग 10,000 वर्ष पूर्व पूरा पाषाण काल अवशेष रांची, रामगढ़, सिमडेगा व पश्चिमी सिंहभूम में खोजा है। तो ये आप इसको याद रख सकते हैं। बेसिकली ये 2019 का न्यूज़ है। देखिए इस तरह का आपको औजार जो है वहाँ पे मिला था, कहाँ से? पूरा पाषाण काल से। जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है पत्थर का औजार, इस तरह का औजार वहाँ से मिला है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल में अगर हम लोग देखें तो इसका कार्यकाल जो है वो आपका स्टार्ट हुआ था 10,000 ईसा पूर्व से लेके 4000 ईसा पूर्व तक माना जाता है। अगर बेसिकली इसमें बोले तो इसमें लोगों को पशुपालन की शुरुआत जो है वो हो चुकी थी। झारखंड में इस काल के अवशेष जो है वो दुमका में मिले हैं, पलामू में मिले हैं, धनबाद में, रांची में, पश्चिमी सिंहभूम में, पूर्वी सिंहभूम, इस तरह के क्षेत्र में इसके अवशेष जो है वो बेसिकली पाए जाते हैं। चलिए अगर हम लोग बात करते हैं नौपाषाण काल की, तो नौपाषाण काल को आपको बेसिक सा समझना है, इसको अच्छे से समझना है, ठीक है। नौपाषाण काल में आपका क्या है कि इसका कार्यकाल जो है वो लगभग 10,000 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक माना जाता है। बेसिकली इतना ही इसका समय है। चलिए अगर इसका इसमें हम लोग देखें तो इसमें कृषि की शुरुआत हो चुकी थी। देखिए पिछले बार हम लोग क्या देखे, पशुपालन की शुरुआत हो चुकी थी मध्यकाल में, जबकि पूरा पाषाण काल में ना तो पशुपालन था और ना ही कृषि था, ठीक है। लेकिन इस काल में क्या है कि मध्य पाषाण काल में आपका पशुपालन आ गया और वहीं नवपाषाण काल में आपका जो है वो कृषि की शुरुआत हो चुकी थी। इस काल में आग के उपयोग तथा कुंभकारी भी प्रारंभ हो चुके थे। अगर इसमें और कुछ बात करें तो झारखंड में इसका अवशेष जो है वो रांची में मिलता है, लोहरदगा में मिलता है, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, इस तरह के सारे क्षेत्र में जो है वो नवपाषाण काल के अवशेष जो है वो मिल जाते हैं। अच्छा, अगर बात करते हैं इसमें तो छोटा नागपुर प्रदेश से इस काल के टोटल 12 हस्त कुठार भी पाए गए हैं। किस काल में? नवपाषाण काल में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। हाँ, नेक्स्ट पॉइंट भी आपको वही है कि छोटा नागपुर प्रदेश में इस काल के 12 हस्त कुठार भी पाए गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका ताम्रपाषाण काल का, क्योंकि नवपाषाण काल को तो हम लोग टोटल 3 पार्ट में डिवाइड किए थे। आपका फर्स्ट था ताम्रपाषाण काल। तो अगर बेसिकली इसमें बोले तो ताम्रपाषाण काल का युग जो था वो 4000 से लेके 1000 ईसा पूर्व तक माना जाता है, ठीक है। अगर दूसरा इसका पॉइंट देखें तो यह काल हड़प्पा पूर्व, हड़प्पा काल और हड़प्पा पश्चात काल तीनों से संबंधित है। तो ये आपको याद रखना है कौन सा काल, ताम्रपाषाण काल। ताम्रपाषाण काल किस काल के अंदर है? तो ये आपका नवपाषाण काल के अंदर है। नवपाषाण काल कब स्टार्ट हुआ था? तो वो आपका 10,000 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व तक चला था। इसीलिए आपका ताम्रपाषाण काल का युग जो है वो 4000 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व तक है। इस काल में 3 काल संबंधित है। पहला आपका हड़प्पा पूर्व है, हड़प्पा काल है और हड़प्पा पश्चात है। ये तीनों को आपको याद रखना है। चलिए इसका अगर अगला पॉइंट हम लोग देखें तो पत्थर के साथ साथ तांबे के प्रयोग प्रारंभ होने के कारण इस काल को ताम्रपाषाण काल कहा जाता है। अगर क्वेश्चन में आपका आया कि इसे ताम्रपाषाण काल क्यों कहा जाता है, तो इसलिए कहा जाता है क्योंकि उस समय पत्थर का निर्माण तो हुआ ही था, साथ ही साथ लोग तांबे के प्रयोग से भी वाकिफ हो चुके थे, इसलिए इसे क्या बोला जाता है, ताम्रपाषाण काल बोला जाता है। अगर बेसिकली इसमें और कुछ पॉइंट आप देखना चाहते हैं तो आपका एक और पॉइंट इसमें निकल के आता है जो है आपका कि मानव द्वारा प्रयोग की गई प्रथम धातु तांबा थी। मानव द्वारा प्रयोग की गई प्रथम धातु क्या थी? तांबा थी। झारखंड में इस काल का केंद्र बिंदु सिंहभूम है।
अगर मान लीजिए ताम्रपाषाण काल तो है, लेकिन अगर तांबे के आविष्कार हुआ तो कोई ना कोई तो एक राज्य, कोई ना कोई एक जिला तो रहा होगा ना। तो वो झारखंड का कौन सा जिला था? सिंहभूम जिला था। प्रथम धातु क्या था? तो वो तांबा था। चलिए अगर इसमें आप कुछ और चीज़ों को जानना चाहते हैं तो देखिए इसमें बेसिकली क्या था ना कि झारखंड में कई स्थान से तांबे की कुल्हाड़ी भी मिले हैं तथा कहा जाता है कि hazaribag से 12 गंडा के तांबे की 49 खानों के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। अच्छा, एक चीज़ और इसमें सामने निकल कर क्या आया है कि इस काल में ना असुर जाति के लोग थे, बिरजिया थे और बिरहोत जनजाति के लोग जो थे वो तांबा गलाने तथा उसे विभिन्न प्रकार के औजारों को बनाने का निर्माण किया करते थे, क्योंकि उस टाइम ना बहुत सारे इस तरह की चीज़ों का ना लोग उपयोग करना बहुत आसानी से सीख चुके थे। वो काल कब का था? तो वो आपका ताम्रपाषाण का था। तो ये आपको याद रखना। चलिए नेक्स्ट काल हम लोग देखते हैं जो है आपका कांस्य युग। कांस्य युग में अगर हम लोग देखें तो कहा जाता है कि इस काल में तांबे के टीन मिलाकर कांसा निर्माण किया जाता था। देखिए जब तांबा आया तो तांबा के बाद तांबा में फिर से कुछ क्या किया गया ना, उसमें फिर से एक्सपेरिमेंट किया गया। तो अब क्या कहा जा रहा है कि तांबे में ना लोग टीन मिलाया, टीन मिला के क्या बनाया, कांसा बनाया तथा इसे बनने उपकरणों का प्रयोग करना स्टार्ट कर दिया, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, कांस्य युग बनते हैं। कांस्य युग किसे हम लोग बोलेंगे? तो तांबे और टीन को मिला करके जब कांसा बनाया गया तो उस काल को हम लोग क्या बोल रहे हैं, कांस्य युग बोल रहे हैं। अगर इसमें कुछ और बिंदु हम लोग देखें तो ये है आपका कि छोटा नागपुर क्षेत्र के असुर झारखंड के प्राचीन जनजाति तथा बिरजिया जनजाति को कांस्य युगीन औजारों का प्रारंभकर्ता माना जाता है। जैसा कि मैं आपको पहले ही बताई कि बिरजिया जनजाति जो थे और असुर जनजाति जो थे वो इस काल से काफी परिचित थे। तो चलिए इस तरह से आपका ताम्रपाषाण काल का युग जो है वो खत्म होता है। एक युग आपका बचा हुआ है जो है आपका लोह युग। अगर लोह युग में बात करें तो इस युग में लोहा से बने उपकरणों का प्रयोग किया जाता था। बेसिक सा चीज़ है, लोह युग है तो लोहा से बना हुआ चीज़ ही उपकरण करेंगे। झारखंड में असुर बिरजिया जनजाति को ही लोहा से निर्माण औजारों का प्रारंभ करता माना जाता है, क्योंकि लोहा उन लोग सबसे पहले बनाए थे असुर और बिरजिया जनजाति, इसीलिए उन्हें इसका प्रारंभकर्ता माना जाता है। अगर इसका कुछ और पॉइंट देखें तो है कि इस युग में झारखंड का संपर्क सुदूर पर विदेशी राज्य से भी था। किससे था? सुदूर विदेशी राज्य से भी था, ये आपको याद रखना है। अगर नेक्स्ट पॉइंट इसका देखें तो झारखंड में निर्मित लोहे को इस युग में मेसोपोटामिया तक भेजा जाता था, जहां दमिश्क में इस लोहे से तलवार का निर्माण किया जाता था। ये आपका इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, इसे आप अच्छे से दिमाग में रखिएगा। चलिए तो इस तरह से आपका लोह युग का काल जो है वो समाप्त होता है। चलिए अब हम लोग कुछ बीवीआई क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आंसर किसके बारे में देखते हैं, तो यह आपका है विभिन्न स्थानों से प्राप्त पुरातात्विक अवशेष की विभिन्न स्थान जो है वहां से क्या क्या चीजें जो है वो मिले हैं। स्थान आपका हो गया, जिला हो गया, पुरातात्विक अवशेष हो गया। तो देखिए सबसे पहले आपका अगर हम लोग बात करते हैं तो पहले हम लोग बात करते हैं स्थान इसको का। इसको कहाँ है? hazaribag में। यहाँ से क्या मिला है तो पूर्व बड़े पत्थरों पर आदि मानव द्वारा निर्मित चित्र, खुला सूर्य मंदिर और शैल चित्र दीर्घा, ये मिला है आपका hazaribag इसको से। ठीक है, चलिए अगर नेक्स्ट पॉइंट हम लोग इसका देखते हैं तो आपका है कि इसको के शैल चित्र दीर्घा से नक्षत्र मंडल, अंतरिक्ष यान एवं अंतरिक्ष मानव के चित्र अंकित हैं। इसको गांव में बर्फ आयु की गहराई भूमिगत गुफा स्थित है। तो ये आपको याद रखना है कि यहाँ पे क्या क्या चीज स्थित है। कहाँ की बात हो रही है? इसको की बात हो रही है। इसको कहाँ स्थित है? hazaribag में स्थित है। आपका महत्वपूर्ण बिंदु है ना। चलिए अगर नेक्स्ट बिंदु की बात करें तो स्थान आपका बात हो रहा है बारहगंडा का। बारहगंडा भी कहाँ है? hazaribag में है। यहाँ से क्या मिला है? तो तांबे के 49 खानों के अवशेष मिले हैं, ये मैं आपको पहले ये बता चुकी हूँ। अब अगर बात करते हैं हम लोग स्थान पुंडू की, पुंडू कहाँ है? तो पुंडू आपका पलामू में है। यहाँ से क्या मिला है? तो देखिए यहाँ से आपके 4 पाए वाले पत्थर की चौकी मिली है। इसे पटना संग्रहालय में सुरक्षित रखा गया है। क्या मिला है? 4 पाए वाली पत्थर की चौकी मिली है, जिसे कहाँ रखा गया है? अभी पटना संग्रहालय में सुरक्षित रखा गया है। वहीं अगर बात करते हैं पलामू किला की, तो पलामू किला कहाँ स्थित है? लातेहार में स्थित है। यहाँ पे क्या है? तो यहाँ पे आपका भगवान बुद्ध की भूमि स्पर्श मुद्रा में एक मूर्ति स्थापित की गई है। आप बोल सकते हैं कि एक मूर्ति है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट इसका देखते हैं। तो देखिए अगर नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखें तो स्थान आपका हो रहा है बेनू सागर का। बेनू सागर का है आपका सिंहभूम में स्थित है। यहाँ से क्या मिला है? तो यहाँ से आपका 7वीं सदी की जैन मूर्तियां मिली है। क्या मिली है? 7वीं सदी की जैन मूर्तियां मिली है। अगर बात करते हैं स्थान चक्रधरपुर की, चक्रधरपुर कहाँ स्थित है? तो ये आपका पश्चिमी सिंहभूम है। यहाँ से क्या मिला है? तो यहाँ से आपका नवपाषाणकालीन चाकूनुमा धारदार पत्थर मिला है। अब अगर नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग hazaribag की, जो कि बेसिकली hazaribag में ही स्थित है, तो इसमें यहाँ पे क्या मिला है? तो यहाँ गुलाबी बलुआ पत्थर पर निर्मित अष्टदलीय कमल मिला है। क्या मिला है? अष्टदलीय कमल। कहाँ से मिला है? hazaribag से मिला है, है ना। तो इसे भी आपको याद रखना है। चलिए तो इस तरह से हम लोग प्रागैतिहासिक काल में झारखंड का सारा टॉपिक जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं। ये सारा टॉपिक आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सारा टॉपिक आपका हूबहू उड़ान बुक से कवर किया गया है, इसे आप अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। देखिए अगर आप टॉपिक को सब्जेक्टिव वाइज पढ़ते हैं तो आपको उसको ऑब्जेक्टिव बनाने में प्रॉब्लम नहीं होगा। जितना मैं आपको बारीकी से इसमें स्टडी कराई हूँ, अगर आप सारे टॉपिक को हूबहू उसी तरह से स्टडी करते हैं तो यकीन मानिए आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो या तो फिर वीडियो में कोई कमी लगी हो या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो या तो फिर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ने वाले हैं झारखंड में धार्मिक आंदोलन। हम लोग एक लाइन से सारे टॉपिक को चैप्टर वाइज कवर करने वाले हैं। उसके बाद हम लोग उससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी कवर करने वाले हैं। टोटल हम लोगों के पास अभी एक मंथ का है। एक मंथ में हम लोगों को पूरा का पूरा टॉपिक जो है वो कंप्लीट कर लेना है, जिसका शुरुआत आज से हो चुका है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, like share and subscribe Bright IQ।